दोनों पाइप एक इंच का क्यों निकाल दिए?
तो कस्टमर जो पाइप देगा वही पाइप ना हम लगाएँगे।
हाँ सही है सही है। नमस्कार दोस्तों, मैं sonu और आप देख रहे हैं technical sonu tech channel. दोस्तों, video बहुत ज़्यादा यूजफुल आप सभी Plumber के लिए, कस्टमर के लिए। इस video में Common bathroom में cpvc pipe को प्रॉपर तरीके से फिट करना सिखाऊंगा। अभी दोस्तों जो यहाँ पे Common bathroom है उसका पूरा मार्किंग, कटिंग, चिपिंग, उसके बाद cpvc pipe fitting total ये अखिलेश लड़का किया हुआ है, ठीक है। और सबसे और अच्छी और बड़ी बात ये कि यहाँ पे दोस्तों जो टैंक का हाइट है ना वो बहुत ज़्यादा कम है, तो इस, इस केस में प्रेशर को आप कैसे मेंटेन करेंगे, मेन पाइप आप किस साइज़ का निकालेंगे, पूरी कंप्लीट जानकारी आपको डिटेल में मिलेगी। पाइप को आप किस तरह से घुमाएंगे ताकि जो है इन फ्यूचर प्रेशर में कोई भी कमी ना आए। टोटल फिटिंग जो है वो यहाँ पे अखिलेश किया हुआ है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा एक एक पॉइंट को बिल्कुल बारीकी से एक्सप्लेन करूंगा। और आप लोग जो बोलते हैं फिटिंग में कि यहाँ पे ये फिटिंग होना चाहिए, ये फिटिंग होना चाहिए, तो वो सब दोस्तों डिपेंड करता है कि क्लाइंट कैसा है, क्लाइंट की इच्छा क्या है, वो कितना पैसा खर्च कर रहे हैं बाथरूम बनवाने में, किस तरह से फिटिंग वो करवाते हैं। और इन केस कभी अगर काम ख़राब हो जाता है तो उसमें दो तीन बातें निकल के आती हैं। पहला तो ये कि देखिए कोई भी Plumber हो काम कर रहा है, जिसको जितना ज्ञान होता है उतना वो अपने हिसाब से करता है, और उसके बाद भी अगर काम ख़राब हो जाता है, अच्छा कारीगर तो भी ख़राब हो जाता है, तो उस समय ये निकल के आता है कि हो सकता है कस्टमर टॉर्चर किया हो उसको, या फिर पैसे देने में आनाकानी किया हो, ठीक है। तो ये सब बातें हो जाती हैं। चलिए आइए मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से फिटिंग यहाँ पे किया गया है। टोटल फिटिंग जो है वो अखिलेश किया हुआ है। यहाँ पे मैं था भी नहीं इस साइड पे, तो अखिलेश के जरिए ही मैं भी पूछूंगा यहाँ पे कौन सा पाइप किस चीज़ का है। अखिलेश, यहाँ पे दो पाइप देख सकते हैं आप, ऊपर आप निकल रहा है, ये देखिए दोनों पाइप ऊपर निकला है। अखिलेश बता दो ये वाला कौन सा पाइप है, राइट साइड वाला
राइट साइड वाला मोटर का पाइप है,
और ये लेफ्ट साइड वाला?
टंकी का पानी है, कोल्ड वाटर।
दोनों पाइप एक इंच का क्यों निकाल दिए?
तो कस्टमर जो पाइप देगा वही पाइप ना हम लगाएंगे।
हाँ सही है सही है। तो प्रेशर कवर कर लेगा। यहाँ पे टैंक का जो हाइट है यही है, छत के ऊपर टैंक लगेगा, कवर कर लेगा
हम्म, बहुत अच्छी तरह से कवर कर लेगा, क्योंकि मैं इस बाथरूम में एक से पौना किया हूँ, रिड्यूस किया हूँ प्रेशर को, प्रेशर बढ़ाने के लिए।
हाँ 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 हम्म, हम्म, सही है, चलो ठीक है। दो पाइप देखिए यहाँ पे दिख रहा है। चलिए मैं आपको अब बताता हूँ फटाफट, और कुछ पॉइंट होगा जो अखिलेश के जरिए मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। देखिए दोनों पाइप यहाँ पे आ रहा है। ये राइट साइड वाला अखिलेश बताओ कौन सा है? राइट साइड वाला motor, Right side वाला ये मोटर वाला है, उसके बाद ये लेफ्ट साइड कोल्ड वाटर है।
टंकी का cold water.
दोनों एक इंच का पाइप है। अब ये यहाँ से रिड्यूस हो रहा है। देखिए जरूरी पॉइंट वो टोटल फिटिंग अखिलेश किया हुआ है। देखिए किस तरह से यहाँ पे किया है, कितनी अच्छी तरह से किया है। देखिए अब जब पाइप के ऊपर पाइप चढ़ता है ना तो उसको क्रॉस करने के लिए ओवर बैंड की जरूरत पड़ती है। देखिए ये जो मोटर वाला लाइन आ रहा है नीचे और ये टैंक वाला आ रहा है। देखिए यहाँ पे एक इंच का टी दिया, उसके बाद यहाँ पे रिड्यूस किया वन बाई थ्री फोर करके आगे लिया। ये देखिए एक एल्बो दिया थ्री फोर का, उसके बाद नीचे देखिए three four by one by two का ब्रास एल्बो दे दिया। ये है कोल्ड वाटर के लिए पॉइंट टैंक वाला, और एक जो ये आप देख रहे हैं ये फ्रेश वाटर के लिए है मोटर वाला, ठीक है। यहाँ पे Common bathroom है, कस्टमर का जो बजट है वो फेल हो रहा था, इसलिए यहाँ पे Common bathroom बन रहा है। डाइवर्टर वगैरह लगा है कि नहीं लगा है अभी मैं आपको बताऊंगा। देखिए यहाँ पे अब इस तरह से मोटर का पॉइंट हो गया, दो टैप है। अब ये आगे आ रहा है, देखिए एल्बो देखिए आगे लाया, थ्री फोर का ये पाइप है, इसको रिड्यूस किया, वन बाई थ्री फोर किया। देखिए बुश दिया, वन बाई थ्री फोर का बुश देखिए एक इंच का टी यहाँ पे लगाया। अब एक एल्बो दे दिया, मोटर यहाँ पे कनेक्ट होगा। बोरवेल आप देख सकते हैं यहाँ पे है, दो इंच का बोर है। उसके बाद इसमें लोअर किया जाएगा, सवा इंच का पाइप डाल के मोटर यहाँ पे फिट होगा। और अभी देखिए एल्बो यहाँ पे लगा हुआ है इस तरह से। अब और यही लाइन दोनों अब देखिए यहाँ पे इधर आ रहा है, क्योंकि ये जो पाइप इधर आ रहा है ये किचन वाला एरिया है। पाइप को क्रॉस करने के लिए देखिए किस प्रकार यहाँ पे ध्यान रखा गया है। अखिलेश इधर आना, बताना यहाँ पे क्यों लगा, ओवर बैंड भी तो लगा सकते थे यहाँ पे।
ओवर बैंड लगा देंगे तो ओवर बैंड में अंदर का डाया बहुत कम होता है, इसके लिए प्रेशर डिक्रीज हो जाएगा हमारा, इसीलिए ये क्या नाम है फोर्टी फाइव का ओवर बैंड मैंने बनाया है।
हम्म, हम्म। इसमें मतलब प्रेशर नहीं डिक्रीज होता ना अंदर का। मैंने कई बार बताया है, मैंने आपको बताया भी है कि किस तरह से ओवरबैंड आप बनाएंगे। देखिए नया लड़का है लेकिन प्रॉपर फिटिंग किया हुआ है। देखिए बहुत ही यहाँ पे अच्छी तरह से फिटिंग हुआ है। पाइप को देखिए ओवरबैंड के जरिए क्रॉस हो रहा है। अब इस तरह से ओवरबैंड आपको बनाना है चार फुट पाइप लगा के। अब देखिए यहाँ पे आया, अब एक इंच का टी है, अब दोनों में इधर में रिड्यूस कर दिया। ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे वन बाई थ्री फोर करके रिड्यूस करके आगे लिया, यहाँ पे दो एल्बो दिया थ्री फोर का, उसके बाद ऊपर किया। आप देखिए फिर दो एल्बो यहाँ पे दिया थ्री फोर का, उसके बाद यहाँ पे पाइप लगा के अंदर में डाल दिया। किचन का पॉइंट है, किचन का पॉइंट अभी बनाया नहीं गया है क्योंकि प्लेटफॉर्म रेडी नहीं है। प्लेटफॉर्म रेडी होगा तभी हम पॉइंट बनाएंगे, ताकि जो है इन फ्यूचर उसमें कट पिट ना करना पड़े। ठीक है, इस तरह से इतना फिटिंग आप, आपने देख लिया। ऊपर से पाइप आ रहा है, एक बार दिखा दीजिए ऊपर से। देखिए दोनों पाइपलाइन इस तरह से आ रहा है। मोटर वाला यहाँ से जाएगा ऊपर भरने के लिए और टैंक वाला जो है वो आ रहा है यहाँ पे एक इंच का लाइन है, रिड्यूस होके बाथरूम के अंदर जा रहा है पौना बन के, और यहीं पे रिड्यूस होके इधर भी आया है। ठीक है, आइए अब मैं आपको बताता हूँ रिड्यूस कहाँ पे करना है। रिड्यूस करने का भी तरीका है, ऐसा नहीं चाहिए जहाँ मर्जी किया वहाँ पर रिड्यूस कर दिया। प्रेशर अगर आपको मेंटेन करना है ना तो फिर उसके हिसाब से रिड्यूस करना पड़ता है। आइए मैं आपको बताता हूँ। अब देखिए बाथरूम के अंदर एंट्री किया मैं, दोनों पाइपलाइन देखिए यहाँ पे आ रहा है, मोटर वाला और टैंक वाला। देखिए आगे आया, ये वाला जो एरिया है दोस्तों टॉयलेट वाला एरिया है, यहाँ पे इंडियन सादा सीट आएगा, ओडिशा पेन, तो ये उसका एरिया है, टॉयलेट वाला एरिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्लश का पॉइंट है। यहाँ पे देखिए इसको मैं, ये अभी एक इंच का ही पाइप आ रहा है। देखिए प्रेशर को मेंटेन करने के लिए कहाँ पे रिड्यूस करना है अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए एक इंच वाला आ रहा है, ये टैंक वाला है, ऊपर वाला मोटर वाला है। देखिए यहाँ पे मोटर वाला यहीं से रिड्यूस हो रहा है लेकिन टैंक वाला आगे जा रहा है। अब देखिए यहाँ पे एक इंच का टी दिया, उसके बाद यहाँ पे one by one by two का ब्रास एल्बो दे दिया। ये है दोस्तों फ्लश का पॉइंट। इसका जो मिनिमम हाइट है वो आपको चौबीस इंच रखना है, मैक्सिमम तीस इंच रखना है अगर आपका यहाँ पे आउटर फ्लश लग रहा है तो। ठीक है, जो डिब्बा नुमा होता है यहाँ पे वाल पे चिपका दिया जाता है। तो ये फ्लश का पॉइंट हो गया। अब यहाँ पे दोनों लाइन, ये ऊपर वाला मोटर वाला, नीचे वाला टैंक वाला आगे आ रहा है। ये देखिए, देखिए यहाँ भी रिड्यूस नहीं हुआ है, आप देखते रहिए। देखिए अभी मैं बताऊंगा आपको कहाँ रिड्यूस करना है। ये एक इंच का टी दिया, यहाँ पे देखिए नीचे लिया, फिर यहाँ पे दे दिया one by one by two का ब्रास एल्बो। ये जो है ना, ये टब में पानी भर के फ्रेश होने के लिए पॉइंट है, क्योंकि यहाँ पे इस एरिया में इंडियन सादा सीट आएगा तो ये उसका पॉइंट है, ठीक है। हाइट इसका जो है आपको टाइल्स वाले सरफेस से कम से कम चौदह इंच रखना है, मैक्सिमम सोलह इंच रखना है। हाइट दोबारा बोल रहा हूँ, ध्यान से सुन लीजिए, वीडियो देखने के बाद भी आप लोग पूछते हैं हाइट कितना रखना है। तो यहाँ पे ये टॉयलेट वाला सीट लगेगा, टब में पानी भर के फ्रेश होने के लिए पॉइंट है। इसका जो हाइट है टाइल्स वाले सरफेस से कम से कम चौदह इंच रखेंगे, मैक्सिमम सोलह इंच रखेंगे। पीछे वाले वाल से देखिए, जो पीछे वाला वाल दिखाई दे रहा है यहाँ से दोस्तों इसको आप कम से कम बत्तीस इंच रखेंगे और मैक्सिमम छत्तीस इंच रखेंगे, ठीक है। अगर आपका जो यहाँ पे टॉयलेट सीट वाला एरिया, पूरा एरिया अगर चालीस इंच आ रहा है तो इसको आप छत्तीस इंच पर रखेंगे, और टोटल एरिया अगर आप टॉयलेट वाला तीन फीट में कवर कर रहे हैं तो इसको आप बत्तीस इंच पर रखेंगे, यानी कि टॉयलेट वाले एरिया में ही ये टाइप आना चाहिए, ठीक है। जैसे स्लैब अपना टॉयलेट वाले एरिया का यहाँ पे आएगा तो ये जो पॉइंट है ना, ये टॉयलेट वाले एरिया में ही आना चाहिए, बाथरूम वाले एरिया में नहीं आना चाहिए, क्योंकि ये टॉयलेट वाला जो फर्श है ये ऊपर रहता है बाथरूम की अपेक्षा, ठीक है, आठ इंच या फिर छः इंच ऊपर ही रहता है। तो ये पॉइंट हमेशा टॉयलेट वाले एरिया में आना चाहिए। अब दोनों पाइपलाइन देखिए टॉयलेट वाले एरिया से निकल के ये आगे जा रहा है बाथरूम वाले एरिया में। अब देखिए यहाँ भी ये वाला मोटर वाला जो पॉइंट है ना, ये मुझे नीचे देना था, आगे भेजना है, उसके लिए ये पाइपलाइन मेरा देखिए टकरा रहा था, तो क्रॉस करने के लिए देखिए फिर यहाँ पे अखिलेश यहाँ पे देखिए फोर्टी फाइव को ओवरबेंड बना के लगाया हुआ है। बाहर भी आपने देखा है फोर्टी फाइव से ओवरबेंड बनाया गया था, और यहाँ भी देखिए यहाँ पे 45 से ओवरबैंड बनाया गया है। बहुत ही अच्छा काम किया गया है ताकि जो है प्रेशर में कोई भी कमी ना आए। आपका जब काम अच्छा होगा ना तभी आपकी ब्रांड वैल्यू बनेगी। देखिए इस तरह से ओवरबैंड बना के क्रॉस करना है पाइप को आगे। उसके बाद अब देखिए ये मोटर वाला यहाँ पे आया, एक एल्बो दिया। अब मुझे मोटर का यहाँ पे टैप देना था, देखिए यहाँ पे दे दिया गया है three four by one by two का ब्रास टी। ये जो है ना ये फ्रेश वाटर का पॉइंट है मोटर वाला। तीन टाइप यहाँ पे दिख रहा है आपको। ये जो है फ्रेश वाटर है मोटर वाला, यहाँ पे बीच वाला कोल्ड वाटर है टैंक वाला, उसके बाद ये हॉट वाटर है गीजर वाला, ठीक है। तीनों टाइप है। हाइट भी अभी मैं आपको बताऊंगा, पॉइंट आप पहले समझ लीजिए। देखिए अब ये मोटर वाला यहाँ पे दे दिया और यही लाइन आगे भी जा रहा है, अभी मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद ये देखिए ये अपना कोल्ड वाटर जो है आगे जा रहा है, यहाँ पे रिड्यूस कर दिया इसको। अब देखिए ये रिड्यूस जो है यहीं पे आके ख़त्म हो रहा है, एक इंच तक यहाँ पे आ रहा है। प्रेशर को मेंटेन करने के लिए एक इंच का पाइपलाइन यहाँ तक दिया गया है। अब इसके आगे ये रिड्यूस हो रहा है क्योंकि अब आगे जो है सिर्फ एक ही पॉइंट आएगा गीजर के लिए, एक पॉइंट के लिए एक इंच का पाइप डालना उचित नहीं है, ठीक है। अगर ज़्यादा पॉइंट हो तो फिर इसको एक इंच का ही डाया घुमाना चाहिए, उसमें प्रेशर ज़्यादा आता है। अब देखिए यहाँ पे इसको रिड्यूस किया, ये वाला हो गया अपना कोल्ड वाटर टैंक वाला, और नीचे वाला देखिए यहाँ पे नीचे हो गया मोटर वाला, पहले ऊपर था अब नीचे ले लिया। अब दोनों पाइपलाइन, ये नीचे वाला मोटर वाला, उसके बाद ये है अपना कोल्ड वाटर टैंक वाला, और ये वहाँ से रिवर्स आ रहा है, गीजर का पॉइंट है, हॉट वाटर है। तीन पाइपलाइन हो गया। देखिए अब यहाँ पे एल्बो दे दिया three four one by two का ब्रास एल्बो, उसके बाद एक एल्बो दिया सादा एल्बो थ्री फोर का है। अब तीनों पाइपलाइन थ्री फोर का है, तीनों एल्बो देखिए, उसके बाद इस तरह से आगे लिया। अब देखिए ये वाला जो है यहाँ पे देखिए एक एल्बो यहाँ पे दिया, एक एल्बो यहाँ पे दिया, ठीक है। अब ध्यान रखना आपको, ऐसा नहीं एल्बो को जहाँ मर्जी किया वहाँ पे चिपका दूँ। एक डिस्टेंस होता है एक एल्बो से दूसरा एल्बो जब आप लगा रहे हो ना तो कम से कम आठ इंच का गैप उसमें होना चाहिए।
अदरवाइज प्रेशर में दिक्कत आएगा और इन फ्यूचर उसमें ब्लॉकेज भी आ सकता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे मेरे केस में अभी छः इंच का स्पेस या सात इंच का स्पेस यहाँ पे मिला हुआ है। अब इस तरह से यहाँ पे लिया आगे एक टी दे दिया और एक एल्बो दे दिया। ये वाला मोटर वाला है, ये वाला टैंक वाला है। अब ये दोनों यहाँ पे रुका हुआ है क्योंकि ये जो है ये आगे लाइन जाएगा, आगे भी बाथरूम है, ठीक है। तो ये उसका पॉइंट है। अब ये दो पाइपलाइन जो है ये अपना हॉट वाटर जो है आ रहा है टैंक से गीजर वाले, और ये वाला जा रहा है टैंक को भरने के लिए गीजर वाले टैंक के लिए। देखिए गीजर वाले पॉइंट आप कैसे बनाएंगे, चलिए समझिए, आइए देखिए। दोनों पाइपलाइन यहाँ पे आ गया। गीजर का पॉइंट देखिए अभी यहाँ पे उल्टा है, ठीक है, उल्टा है यहाँ पे, क्योंकि हमेशा राइट साइड में कोल्ड वाटर होता है, लेफ्ट साइड में हॉट वाटर होता है। आपने मेरा जितना भी video देखा है सब में यहाँ पे राइट साइड कोल्ड वाटर आता है, लेफ्ट साइड में हॉट वाटर आता है, ठीक है। तो यहाँ पे अखिलेश जो है इसको चेंज किया है, राइट साइड में यहाँ पे हॉट वाटर कर दिया है, लेफ्ट साइड में कोल्ड वाटर कर दिया है। प्रेशर को मेंटेन करने के लिए देखिए 45 दिया गया है। ज़्यादा एल्बो आप यूज करेंगे तो प्रेशर जो है वो डिक्रीज होगा, ठीक है। यहाँ पे पॉइंट उल्टा क्यों है अभी मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे पॉइंट उल्टा करने का भी रीजन है, ठीक है। चलिए सबसे पहले हाइट मैं आपको बता देता हूँ, उसके बाद ये बताऊँगा कि पॉइंट यहाँ पे क्यों चेंज किया गया है। देखिए तीनों टाइप यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये वाला हॉट वाटर हो गया, ये वाला कोल्ड वाटर हो गया, ये वाला फ्रेश वाटर हो गया मोटर वाला। अब ये लाइन जो है ये आगे जा रहा है, यहाँ पे कंसील्ड दिया मैं three four by three four का कंसील्ड है लॉन्ग लाइफ के लिए। यहाँ पे आप ब्रास एम टी ए यूज करेंगे, ठीक है, ताकि जो है इसमें लीकेज वगैरह ना आए। देखिए ब्रास एम टी ए इसमें भी लगा है, ब्रास एम टी ए इसमें भी लगा है। अब कई लोग सोचेंगे कि यहाँ पे यहाँ पे दो कंसील्ड क्यों लगाया गया है, तो रीजन ये है, देखिए ये अपना टैंक वाला लाइन आ रहा है कोल्ड वाटर Shower के लिए, यहाँ से कोई ऑन ऑफ करेगा तो Shower में पानी जाएगा टैंक का कोल्ड वाटर। और अगर हमें मोटर वाला भी पॉइंट अगर चाहिए Shower में पानी, तो फिर इसको बंद कर देंगे और इसको ओपन किया, ये पानी यहाँ से होकर टी के जरिए Shower में पॉइंट पानी जाने लगेगा। देखिए इसलिए यहाँ पे दो कंसील दिया गया है। पुराना वाला जो फिटिंग होता है था दोस्तों, या फिर कहीं कहीं अभी भी होता है, तो यहाँ पे तीन कंसील लगता है। यहाँ पे जिस तरह से ये यहाँ पे मोटर वाला भेज रहा है ना, उस तरह से ये हॉट वाटर वाला भी यहाँ पे टी लगा के या क्रॉस टी लगाइए, उसके बाद यहाँ पे कंसील दे दीजिए, ठीक है। तो Shower में तीनों पानी जाने लगता है। लेकिन ये वाला जो है ये मूर्खता है, ठीक है, ये लगाना नहीं चाहिए। जितना खर्चा इसमें आ रहा है उसमें आप पंद्रह सौ रुपये और एक्स्ट्रा डालिए, डाइवर्टर आपका लग जाएगा। मैंने आप कस्टमर को सजेस्ट किया था, बताया भी था, ठीक है, लेकिन कस्टमर ने कहा मेरा बजट फेल हो रहा है, मैं डाइवर्टर नहीं लगवाऊंगा, ठीक है, इसलिए यहाँ पर ये इस तरह से फिटिंग हुआ है। और आप लोग जो टिप्पणी करते हैं ना, कमेंट करते हैं कि यहाँ पर फोर्टी फाइव होना चाहिए, ये ख़राब है, वो ख़राब है, तो मैंने आपको बताया दो तीन चीज़ें निकल के आती हैं। कस्टमर एग्री होना चाहिए ना, डिपेंड करता है कि कस्टमर जो है पैसे कितना दे रहा है काम करवाने के लिए, तो कई चीज़ें हैं, ठीक है। देखिए अब कस्टमर का डिमांड यहाँ पे था कि नॉर्मल चाहिए, नॉर्मल यहाँ पे दिया गया है। हालांकि मैंने ये भी पूछा कि एक कंसील और डालता हूँ, हॉट वाटर भी जाएगा Shower में, उसने मना किया, इसलिए दो ही है, एक तो ये रहेगा कंपलसरी है कोल्ड वाटर के लिए और एक दे दिया मोटर वाले के लिए, ठीक है। मोटर वाला पानी यहाँ पे जाएगा Shower में। अब आपको मैं बता देता हूँ, देखिए मोटर वाला जो है बाथरूम और किचन के अंदर क्यों दिया गया है, तो देखिए टैंक का जो पानी है ठंडी में काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो जाता है और गर्मी में काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है, तो नहाने में दिक्कत होता है, चाहे ठंडी हो या फिर गर्मी हो। इसलिए बाथरूम में और किचन में या फिर यूटिलिटी वाले एरिया में मोटर का पॉइंट दिया जाता है ताकि जो है नेचुरल पानी मिले। अब इस तरह से टोटल फिटिंग होता हुआ देखिए टी दिया, उसके बाद यहाँ पे दे दिया Shower के लिए। Shower का ये जो पॉइंट है इसका जो हाइट है कम से कम छः फीट रखेंगे, मैक्सिमम सात फीट रखेंगे। सात फीट रखने का बेनिफिट ये है कि छः फीट के आदमी भी इजीली नहा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। और अगर छः फीट पे रखेंगे तो छः फीट के जो आदमी है उनको झुकना पड़ेगा या फिर बैठ के नहाना पड़ेगा। इसलिए सबसे बेटर होगा अगर आपके पास स्पेस है तो इसको आप सात फीट पे रखिए, ठीक है। आठ फीट का बाथरूम है तो इसको सात फीट पे रखेंगे और सात फीट का बाथरूम है तो इसको आप जो है साढ़े छः फीट पे रख सकते हैं, ठीक है। पूरा फिटिंग कंप्लीट हो गया है। हाइट मैं आपको बता दे रहा हूँ, देखिए यहाँ पे दो कंसील लगा है, एक मोटर वाला है, एक कोल्ड वाटर है, टैंक के लिए लगा हुआ है, ठीक है। दोनों का ये जो हाइट है कम से कम हाइट 42 इंच रखेंगे, मैक्सिमम जो हाइट है वो आप 44 इंच रखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे तीन टाइप दिख रहा है आपको, तीनों टाइप का जो हाइट है वो आप कम से कम थर्टी इंच रखेंगे, मैक्सिमम थर्टी टू इंच रखेंगे, यानी कि कम से कम हाइट जो है तीस इंच रखेंगे, मैक्सिमम हाइट बत्तीस इंच रखेंगे। उसके बाद देखिए गीजर का पॉइंट यहाँ पे है, गीजर का जो पॉइंट है इसका जो हाइट है कम से कम छः फीट रखेंगे, मैक्सिमम सात आठ नौ रखिए, कोई भी दिक्कत नहीं है। अभी जो पॉइंट दोस्तों यहाँ पे चेंज किया गया है, इसका जो डायरेक्शन है वो इसलिए चेंज किया गया है, यहाँ पे रीजन है पेमेंट वाला, इसलिए यहाँ पे किया गया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं होगा, जब गीजर लगेगा ना तो कनेक्शन पाइप क्रॉस हो जाएगा बस, और कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं होगा। प्रॉपर फिटिंग हो गया है, आप देख सकते हैं। देखिए इस तरह से आपको करना है प्रेशर को मेंटेन करने के लिए, क्योंकि पाइप एक इंच का आ रहा है और हाइट भी इसका ज़्यादा नहीं है, तो प्रेशर को पूरा मेंटेन करने के लिए यहाँ पे देखिए बाथरूम के अंदर तक आपको लेके आना है एक इंच का पाइप डायरेक्ट टैंक से, जो कि आप देख सकते हैं आपके सामने है, टैंक से सीधा आ रहा है, यहाँ पे रिड्यूस हो रहा है, ठीक है। क्योंकि अब देखिए इधर मेरा ज़्यादा पॉइंट है, एक पॉइंट यहाँ पे, एक यहाँ पे है, उसके बाद आ, जो वहाँ पे मैं आपको दिखाया किचन वाले एरिया में है, यूटिलिटी वाले एरिया में दो पॉइंट है, तो वो सब कवर करने के लिए यहाँ पे एक इंच का पाइप डाला गया। अब इसके आगे सिर्फ गीजर का कोल्ड वाटर के लिए पॉइंट है, इसलिए यहाँ पे इसको रिड्यूस कर दिया। तो इस तरह से आपको प्रेशर को मेंटेन करना है। कई लोग क्या करते हैं बाथरूम के बाहर ही वहीं पे रिड्यूस कर देंगे, तरीका है ऐसा नहीं आपकी मर्जी से नहीं है, जहाँ पे आपका इच्छा किया वहाँ पे रिड्यूस करेंगे, हर काम करने का एक तरीका होता है, ठीक है। तो अगर आपका जो डाया है वो कम है तो इसको आप बाथरूम के अंदर ला के रिड्यूस कीजिए, इस तरह से फिटिंग करिए। अखिलेश का किया हुआ है टोटल फिटिंग, मैंने आपको सब कुछ बताया, सबका हाइट मैं आपको बता दिया। तो बस इस video में बस इतना ही। उम्मीद है ये video आपको पसंद आया होगा और उम्मीद करता हूँ जो कुछ भी एक्सप्लेन किया वो सब आपकी समझ में आया होगा। कहीं भी कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन टाइप कीजिए, उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा मैं। और इस video को दोस्तों आप लोग फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कीजिए, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि मेरी सभी video का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपसे कोई भी अपडेट मिस ना होने पाए। इस video में इतना ही, मैं फिर मिलूंगा किसी अगले video में एक नए टॉपिक के साथ।